हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Takshshila Academy पर। और आज हमारी जो ये है नंबर सिस्टम हमारा टॉपिक चल रहा था और नंबर सिस्टम की हमारी ये क्लास नंबर चार। इससे पहले हम तीन क्लास कर चुके हैं और तीनों में हमने अलग अलग कंसेप्ट इसमें सीखा है। तो आज चौथी क्लास है, तो इसमें हम इससे अगला जो कंसेप्ट है वो सीखने की कोशिश करते हैं। तो हम सीधा पहले प्रश्नों के माध्यम से चलेंगे, फिर आपका कंसेप्ट जो है वो कॉपी में आपको नोट करना है। तो यहाँ पर देखो, अगर इस वाले की हम बात करें तो पहला प्रश्न आपका बोल रहा है पहली सौ धनात्मक पूर्णांक संख्याएं, यानी कि यहाँ पर जो दे रखा है पहली सौ धनात्मक पूर्णांक संख्याओं में से कितनी संख्याएं तीन या चार से पूर्णतः विभाज्य है। अगर हम यहाँ पर इसमें देखें तो आपको पहला दे रखा है सौ धनात्मक संख्या, इसका मतलब है कि एक से लेकर के दो तीन इस तरीके से सौ तक चलना है। और किससे किससे विभाजित है, तीन और चार, यानी कि तीन या चार। इसका मतलब क्या होता है कि वो संख्या तीन से भी विभाजित होनी चाहिए और किससे विभाजित होनी चाहिए, चार से। अब देखो मैं यहाँ पर एक चीज लिख रहा हूँ, जैसे तीन से विभाजित है तो तीन हो सकता है, छः हो सकता है, नौ हो सकता है और बारह हो सकता है। यहाँ पर देखते हैं चार में चार हो सकता है, आठ हो सकता है, बारह हो सकता है, लेकिन इसमें जब हमने काउंट किया तो हमारी संख्या कौन सी आई, बारह, और इसमें जब हमने काउंट किया तो संख्या कौन सी आई, बारह। इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस बारह को कितनी बार काउंट कर लिया, दो बार काउंट कर लिया। दो बार काउंट करने का मतलब है कि हम इसको एक बार काउंट करेंगे तो हम क्या करेंगे, तीन से संख्याएं निकाल लेंगे, चार से निकाल लेंगे और फिर उसमें से बारह से विभाजित संख्याएं उसमें से घटा देंगे। तो तीन से विभाजित निकालते हैं, पहला तीन से देखो, तीन से करना क्या है, सौ में किसका भाग दे दो, तीन का। जहां तक पूरा पूरा चला जाए उसको लिख दो तैतीस, क्योंकि तैतीस बार चला जाएगा, तैतीस गुणा तीन यानी कि निन्यानवे। इसके बाद में चार से विभाजित निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, सौ में किसका भाग दे दूं, चार का, तो यहाँ पर कितनी आ गई, पच्चीस। अब मुझे बारह से निकालनी है तो बारह से निकालूंगा तो सौ में किसका भाग दे दूंगा, बारह का, तो बारह अंटे छियानवे यानी कि बारह को आठ से गुणा करेंगे तो नाइन्टी सिक्स आएगा, वहां तक जाएगा, उसके बाद में जाएगा नहीं। तो इन दोनों को तो मुझे प्लस करना है और इस संख्या को माइनस करना है, तो यहाँ पर जोड़ दो, तैतीस और पच्चीस कितने हो गए, यानी कि ये आपके हो गए अट्ठावन, तैतीस और पच्चीस आपके हो गए अट्ठावन, और अट्ठावन में से आठ घटा देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पचास। यानी कि पचास मेरी ऐसी संख्या है जिसमें किसका भाग जा रहा है, तीन का भी जाता है या फिर किसका जाता है, चार का भाग जाता है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पचास। I think ये आपको क्लियर हो गया होगा। इस तरीके के और हम प्रश्न करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट आपका। आगे चलते हैं, देखो एक से 700 के बीच में कितनी संख्या है जिसे 17 से पूर्णतः विभाजित कर दिया जाए। जब भी आपको एक यानी कि शुरू से आपको चलना होता है तब कुछ भी नहीं करना होता है। 700 में हम किसका भाग दे देते हैं, 17 का। जितनी बार भाग यहाँ पर पूरा पूरा जाएगा वही आपका आंसर आएगा। सत्रह चौक अड़सठ, फिर आपका बचा दो बीस, सत्रह एकम सत्रह, यहाँ बचेगा तीन। इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमें पूर्णतः विभाजित संख्याएं चाहिए। तो देखो इसमें हमारा जो भागफल आया वो क्या आया, इकतालीस, यानी कि इकतालीस ऐसी संख्याएं हैं जो सत्रह से पूरी पूरी विभाजित है और वो कहाँ से कहाँ तक है, एक से लेकर के सात सौ तक के बीच में। ये हम जितने भी प्रश्न कर रहे हैं ये एग्जामों में आए हुए प्रश्न है और उन्हीं को हम लेकर के चल रहे हैं और सारे ऑप्शन उसी तरीके से दे रखे हैं। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। देखो तीन से साठ के बीच में ऐसी कितनी विषम संख्या है, ध्यान रखना यहाँ पर दे रखा है विषम संख्याएं। अब मैं यहाँ पर दोनों लिख रहा हूं, एक आपकी संख्या होती है सम संख्या और एक आपकी संख्या होती है विषम संख्या। सम संख्या का मतलब जिसका जो जो लास्ट का अंक होगा वो जीरो, दो, चार, पाँच, छः इस तरीके से होगा, यानी दो का भाग जाएगा। लेकिन विषम संख्या में दो का भाग नहीं जाएगा, दो का भाग नहीं जाता है। तो यहाँ पर इतना सा आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखो इनके बीच में अगर मैं पांच से बात करूं तो पहली संख्या पांच आएगी, दूसरी संख्या दस आएगी पांच से, तीसरी संख्या पंद्रह और चौथी संख्या बीस। लेकिन मुझे क्या करना है, मुझे चाहिए विषम संख्या। तो ये क्या है, ये सम संख्या, इसको काट दो, ये सम संख्या इसको काट दो। इसका मतलब ये दस के गैप पर चलेगी। तो पहली संख्या पांच, दूसरी पंद्रह, तीसरी पच्चीस, फिर पैंतीस और फिर पैंतालीस, बस इतनी सी आएगी। नहीं, अभी साठ तक चलना है तो एक और आ जाएगी पचपन। काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः, कितनी संख्याएं हो जाएगी, छह संख्याएं। तो छह संख्याएं ऐसी होगी जो पांच से पूर्णतः विभाजित है और संख्याएं कैसी है, विषम संख्याएं। बस ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है, इस प्रश्न में इतना सही सीखना था। जैसे जैसे प्रश्न करते जाएंगे वैसे वैसे चीजें और सीखते जाओगे। तीन सौ से हजार के बीच में कितनी संख्याएं सात से विभाजित है। अब देखो, अगर मुझे प्रश्न में बोलता एक से हजार तक कितनी संख्याएं तीन सौ से सात से विभाजित है, तो मैं क्या करता, सीधा सीधा एक हजार में किसका भाग दे देता, सात का। लेकिन अब शुरू कहाँ से हुई है, तीन सौ से, तो मैं क्या करूंगा, एक से तीन सौ तक का निकालूंगा और यहाँ पर एक से एक हजार तक का निकालूंगा और एक हजार में से यह तीन सौ वाला घटा देंगे। पहला तरीका आपका ये। तो मैं क्या करता हूँ, एक से लेकर के एक हजार तक निकालने की बात करते हैं, तो एक हजार में हम किसका भाग दे देते हैं, सात का। सात एकम सात, तीन तीस, सात चौक अट्ठाईस, दो बीस और दो बार जाएगा चौदह यानी कि छः, इससे कोई मतलब नहीं है, एक सौ बयालीस आ गई। अब मुझे एक से लेकर के तीन सौ तक निकालनी है, तो मैं क्या करूँगा, तीन सौ में किसका भाग दूंगा, सात का। सात चौक अट्ठाईस, दो बचा बीस, सात का भाग दो बार गया चौदह यानी कि छः, इससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ से क्या आया, यहाँ से आपका ये समझ में आया कि एक से हज़ार तक एक सौ बयालीस है और एक से तीन सौ तक बयालीस है, तो तीन सौ से लेकर के हज़ार तक कितनी होगी, इस एक सौ बयालीस में से बयालीस घटा देंगे तो आपका क्या बचेगा, सौ। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो एक दूसरा तरीका और बता देता हूँ, तीन सौ से लेकर के सात सौ के बीच में आपको निकालना है, तब हम क्या करते हैं, एक तीन सौ से लेकर के एक हज़ार के बीच में निकालना है और सात से विभाजित निकालना है, सात से विभाजित। तो एक ऐसी संख्या ढूंढो तो तीन सौ से आगे और सात का भाग पूरा पूरा चला जाता हो, सात का भाग पूरा पूरा चला जाएगा तो देखो सात चौक अट्ठाईस, दो बीस, सात तीन इक्कीस यानी तीन सौ एक है ऐसी संख्या जिसमें सात का पूरा पूरा भाग जा रहा है। हजार से थोड़ी सी कम लो, तो हजार से अगर मैं कम बात करूं तो ये छः छः इसमें से घटा दो तो नौ सौ चौरानवे, यानी नौ सौ चौरानवे ऐसी संख्या है जिसमें सात सात का पूरा पूरा भाग जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो सात का पूरा पूरा जाएगा। अब ये जो संख्या आ गई ना, उसको क्या करना है, इस वाले इस वाले में संख्याएं की संख्या निकालनी है तो नौ सौ चौरानवे में से ये घटा दो तीन सौ एक और उसमें भाग दे दो सात का और एक प्लस का कर दो बस। अब यहाँ पर इसमें से घटा दो तो ये आ गया आपका तीन, यहाँ पर लिख देता हूँ तीन, नौ में से जीरो गए तो नौ और नौ में से तीन गए छः, भाग लगाएंगे सात का और प्लस का कर देंगे एक, तो ये आ जाएगा कितना, देखो सात का भाग लगाया तो नौ बार चला गया, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ के बाद में फिर से तिरसठ आएगा तो नौ सत्ते तिरसठ और प्लस का एक यानी क्या आ गया सौ। तो ये आपका आंसर आ गया सौ। उससे भी सौ आ रहा था, इससे भी सौ आ रहा था, दोनों में से कोई सा भी तरीका ध्यान रख सकते हो। दूसरा तरीका क्या बोल रहा है, ये समांतर श्रेणी का लग रहा है। अभी हम इसको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे जब आगे प्रश्न आएंगे। तो क्या करना है, इन दोनों के बीच में एक संख्या तीन सौ एक आई, एक नौ सौ चौरानवे आई, लास्ट वाले में से पहली घटाओ, जिससे विभाजित करनी है उसका भाग दो और प्लस का एक जोड़ दो, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब चलो आगे वाले पर चलते हैं। देखो ये आ गया, देखो ढाई सौ से लेकर के एक हजार तक कितनी ऐसी संख्या है जो पांच, छह और सात से पूर्णतः विभाजित है। किस किस से, जिसमें भाग जाना चाहिए पांच का भी, जिसमें छह का भी, जिसमें सात का भी। इसका मतलब इसका क्या लेंगे हम, एलसीएम। एलसीएम लेंगे तो पांच गुणा छह गुणा सात, तो ये तीस, तीस गुणा सात यानी कि दो सौ दस। दो सौ दस का भाग पूरा पूरा जाना चाहिए किसमें, दो सौ पचास से लेकर के एक हजार तक के बीच में। तो दो सौ दस, दो सौ पचास से लेकर के एक हज़ार के बीच में संख्याएं ढूंढनी है। तो 210, 210 तो आया नहीं, 210 से अगली देखो 420, 210 का भाग तीन बार लिखेंगे तो क्या आ जाएगा 630। फिर क्या आएंगे, चार से करेंगे तो चार से करेंगे तो 840, पाँच से करेंगे बाहर चली जाएगी। कितनी संख्याएं आई, तो यहाँ पर एक दो तीन, तीन संख्याएं ऐसी आई जिसमें किसका भाग जा रहा है, 210 का पूरा पूरा भाग जा रहा है। तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा आपका तीन। देखो अगला, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसमें दो से दस तक की सभी संख्या विभाजित हो। दो से लेकर के दस तक, यानी कि दो से लेकर के दस तक का पूरा पूरा भाग जाना चाहिए। इसका मतलब उसमें दो का भी जाना चाहिए, तीन का भी, चार का भी, पाँच का भी। तो इसलिए हम क्या करेंगे, दो से लेकर के दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इसका हम क्या लेंगे, इसका हम लेंगे एलसीएम। तो ये एलसीएम आंसर हो जाएगा। तो दो देखो यहाँ दो एक बार है, यहाँ दो की पावर दो है, यहाँ दो की पावर तीन है, सबसे ज़्यादा है तो मैं यहाँ लिखूंगा एक तो आठ, दो की पावर तीन। अब तीन कहाँ ज़्यादा दिख रहा है, एक यहाँ पर है तीन, एक यहाँ पर तीन की पावर दो है, तो मैं दो वाला लिखूंगा, तो यहाँ लिख दिया नौ। इसके बाद में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पाँच आ रहा है, इसके बाद में एक क्या आ रहा है, सात आ रहा है, और संख्याएं कोई आ नहीं रही है, तो इनको आपस में गुणा कर दो। इनको गुणा करने का तरीका, इनको इससे गुणा कर दो, चालीस और नौ को सात से किया तिरसठ, यहाँ से जीरो, चार तीन बारह, एक छः चौक चौबीस और एक पच्चीस, यानी क्या आ गया पच्चीस सौ बीस। तो ये पच्चीस सौ बीस आपका इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या करना था, इसका सीधा सिंपल सा एलसीएम लेना था। आगे वाला देखो सात नंबर प्रश्न, दो से बड़ी और तीस से कम ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो केवल एक से और स्वयं से विभाजित हो। यहां ध्यान रखना ये वाली लाइन, एक से और किससे विभाजित हो, स्वयं से। एक से और स्वयं से विभाजित होने का मतलब होता है वो कौन सी संख्या हो गई, वो संख्या हो गई अभाज्य संख्या। ठीक है, अभाज्य संख्या कौन सी होती है जिसमें एक का भाग जाता है और किसका भाग जाता है, स्वयं संख्या का भाग जाता है। अब मुझे दो से लेकर के तीस तक, यानी दो से बड़ी और तीस से छोटी, दो से बड़ी अगली संख्या कौन सी होती है, तीन, फिर पाँच, फिर सात, नौ नहीं होती है, ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, तेरह के बाद में सत्रह, सत्रह के बाद में उन्नीस, इक्कीस नहीं होती है, तेईस, तेईस के बाद में क्या होती है, पच्चीस, सत्ताईस भी नहीं होती और उनतीस होती है। तो ये कितनी संख्याएं हो गई, क्या पूछा है, कम से कम कितनी संख्याएं हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितनी संख्याएं हो गई, नौ। तो आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नौ ऐसी संख्याएं जो आपकी क्या है, अभाज्य संख्याएं दो से लेकर के तीस तक के बीच की।
अगला प्रश्न देखो, वह छोटी से छोटी छह अंकों की संख्या ज्ञात कीजिए जो 18 का गुणज है। क्या पूछा है? छह अंकों की सबसे छोटी। ये हमने क्या किया है कि टाइप तीन जो हमने पढ़ी है ना, उसमें हमने पूरा एक्सप्लेन डिटेल में हमने सीखा था इसको। छह अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होती है? ये आपकी छह अंकों की हो जाएगी, चार पाँच छः, ठीक है। और ये किसका गुणज होना चाहिए? अठारह का, तो अठारह का। अब यहाँ पर देखो मैं क्या कर रहा हूँ, एक तो पूरा डिटेल में हम देख लेते हैं कि क्या क्या करेंगे। डिटेल में अगर देखें तो अठारह का भाग दिया, अठारह का भाग दिया तो कितनी बार गया? पांच बार, अठारह पंजे नब्बे, पांच बार देंगे नब्बे, दस बचा सौ, पांच बार दिया अठारह पंजे नब्बे, फिर यानी कि लास्ट में जो आंसर आना है वो क्या बचेगा? दस बचेगा। दस बचेगा, इसका मतलब इसमें से अगर मैं दस घटा दूं तो उसमें पूरा पूरा भाग जाएगा। लेकिन ये बोल रहे हैं छह अंकों की सबसे छोटी संख्या, छह अंकों की सबसे छोटी संख्या, इसका मतलब मैंने कहा था कुछ जोड़ना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा तो क्या करना है, इन दोनों का अंतर जो आ रहा है ना वो जोड़ दो, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? एक जीरो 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 आठ। ये छह अंकों की सबसे छोटी संख्या है जिसमें किसका भाग जा रहा है? अठारह का पूरा पूरा भाग जा रहा है। तो ये कौन सा ऑप्शन है? ये आपका तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो ध्यान देने वाली बात यह है कि ये देखो इसका मतलब हुआ तीन गुणा तीन गुणा दो, यानी जिसमें तीन का भाग भी जाएगा, तीन का भी जाएगा, दो का भी जाएगा। इसमें तो तीन का जा ही नहीं रहा, काट दो। ये आपकी दो, दो चार और दो छह अंक की संख्या है, लेकिन छह अंक की बहुत बड़ी हो गई ये संख्या, तो ये भी नहीं होगा। दो ऑप्शन बचे, छह तीन का भाग किसमें जाता है? जिसके अंकों का योग तीन से विभाजित हो, तो छह और एक सात, सात में तीन का नहीं जा रहा, काट दो। क्या ऑप्शन बचा? एक ही ऑप्शन बचा सी। ये आपको करने की जरूरत इसमें नहीं थी, इस तरीके से ऑप्शन एलिमिनेट इसमें कर सकते थे। आगे वाले में चले प्रश्न में, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे तेईस बारह अट्ठाईस में जोड़ने पर प्राप्त संख्या तैतीस से पूर्णतः विभाजित हो जाए। इसका मतलब इसमें कुछ जोड़ना है, तेईस बारह अट्ठाईस में पूरा पूरा भाग जाना चाहिए, किसका? तैतीस का भाग जाना चाहिए, और इसमें हमें कुछ एक छोटी संख्या जोड़नी है। इसका मतलब भाग दे करके चेक कर लेते हैं, भाई भाग दे करके चेक करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, इसमें से हमारा एक बार एक बार एलिमिनेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर एलिमिनेट करने की बात करेंगे तो एक ही ऑप्शन यहाँ पर तीन वाला ही एलिमिनेट होगा, वो देखते ही पता चल रहा है, लेकिन हम भाग दे करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर तैंतीस का भाग देंगे तो तैंतीस का भाग कितनी बार जाएगा? सात इक्कीस, सात बार जाएगा नहीं, क्योंकि ये सात इक्कीस और सात इक्कीस दो सौ दस और इक्कीस भाग चला जाएगा। तैंतीस का अगर हम सात बार करें, सात इक्कीस, दो इक्कीस और दो तेईस, सात सौ इकतीस पूरा पूरा जा रहा है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये भाग सात बार गया दो सौ इकतीस, ये जीरो बचा, फिर ये पूरा आएगा दो सौ अट्ठाईस, अब 228 आएगा तो अभी हमने देखा था कि 231 में भाग जाता है, तो 228 में क्या जोड़े में तीन जोड़ेंगे तो 228 और तीन कितने हो जाएंगे, 231। तो 231 का मतलब इसमें क्या जोड़े, छोटी से छोटी संख्या, तो तीन जोड़ेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या था ऑप्शन एलिमिनेट करने का, वो मैं सिखा देता हूँ। तैतीस का मतलब क्या होता है, ग्यारह का भी भाग जाएगा और तीन का भाग जाएगा। तो अब यहाँ लिख दो ये संख्या, देखो तेईस बारह अट्ठाईस, इनके अंकों को जोड़ो, आठ दो दस, दो बारह, तेरह तेरह तीन सोलह, सोलह और दो अठारह, अठारह में तीन का पूरा पूरा भाग जा रहा है। अब जैसे ही मैं चार जोड़े तो अट्ठारह और चार, यहाँ से देखो, यहाँ से अगर इसको जोड़ेंगे ना चार, और यहाँ पर अगर मैं दो जोड़ूंगा तो ये दस, एक जोड़ूंगा तो इस तरीके से अगर आप जोड़ करके भी कर सकते हैं। तो मैं चार जोड़ा तो ये हो जाएगा तेईस बारह बत्तीस, तेईस बारह बत्तीस, तेईस बारह और बत्तीस, तो तीन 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 दो और चार, चार में तीन का भाग नहीं जा रहा, दो जोड़ेंगे तो तेईस बारह तीस, तो तीन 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 ये दो बचा, इसमें भी नहीं जा रहा, एक जोड़ेंगे तो तेईस बारह उनतीस, तो ये नौ तीन तीन ये चार, इसमें भी नहीं जा रहा, तो एक ही ऑप्शन बचा था पहला। ये इस तरीके से आप कर सकते थे। ऑप्शन एलिमिनेशन भी आपको धीरे धीरे आना चाहिए। आगे देखो, एक संख्या प्रणाली में चौदह बावन अट्ठावन को एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तिरासी और शेषफल तीन प्राप्त होता है, तो भाजक क्या है? भाजक का मतलब ऐसा है, देखो चौदह बावन अट्ठावन भाजक चाहिए, भागफल कितना आ रहा है एट्टी थ्री, भाग देने के बाद में और शेषफल कितना आ रहा है तीन। तो ये पूछ रहा है कि यहाँ पर जो हमने भाग दिया था ना वो क्या आएगा, इनमें से जो भाग दिया था वो क्या आएगा। तो आप क्या करते हैं, मान लो अगर यहाँ एक्स होता है तो मैं इसको इससे गुणा करता हूँ और ये जोड़ देता हूँ तो ये संख्या आ जाती है। तो यहाँ से क्या लिखेंगे, एक्स गुणा तिरासी प्लस तीन बराबर क्या आ जाता है, ये आ जाता है चौदह बावन अट्ठावन। अब ये तीन इसमें से घटा दो, तिरासी का भाग लगा दो, तीन तीन घटाया तो क्या आया चौदह बावन पचपन, और भाग किसका लगा देंगे, भाग लगा देंगे एट्टी थ्री का। एक बार भाग गया तिरासी, भाग आपका जो है वो स्पीड से हो जाना चाहिए, फिर दो उतारा, अब तिरासी का भाग देना है। देखो अब देखो यहाँ है ना ऑप्शन छः आठ नौ सात, तो सात बार देंगे छप्पन, आठ बार देंगे चौसठ, ऊपर चला गया तो सात बार ही जाएगा, तो सात बार जाएगा तो आपका आंसर क्या आ गया एक सौ पिचहत्तर। पूरा नहीं देना है, सात ते इक्कीस, दो आठ सात छप्पन, छप्पन और एक सत्तावन, सॉरी सात ते इक्कीस, दो बचा छप्पन और दो अट्ठावन, एक बारह में से आठ के चार, और यहाँ पर वापिस इसमें क्या लिखेंगे तो वापिस आपका आ जाएगा।
चौदह बावन पचपन, यहाँ से दो उतारा, फिर यहाँ से क्या आएगा पाँच, थोड़ा सा गड़बड़ हो गई क्या, चौदह बावन अट्ठावन, ठीक है। तो इस तरीके से हाँ इसको कर सकते हैं। चार सौ तिरपन आया, चार सौ तिरपन में फिर यहाँ पर ये पाँच का भाग देंगे, तो पाँच का देंगे तो पाँच तीन पंद्रह, एक आठ पंजे चालीस और एक इकतालीस, चार सौ पंद्रह आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा एक सौ पिचहत्तर। आगे वाले में चले, देखो बारह सौ पैंसठ में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या उनतीस से पूर्णतः विभाजित हो जाए। किससे? उनतीस से। इसमें से घटाना है, घटाना है इसका मतलब बारह सौ पैंसठ में उनतीस का पूरा पूरा भाग चला जाना चाहिए, बस ये बोल रहा है उनतीस का पूरा पूरा भाग चला जाना चाहिए। इसका मतलब इसमें शेषफल कुछ भी नहीं आना चाहिए। तो उनतीस का भाग दे दो, देखो कितनी बार जाएंगे तो चार बार भाग दिए, चार बार, नौ चौक छत्तीस, तीन आठ और तीन ग्यारह, एक सौ सोलह, यानी कितना बचा दस, पाँच, फिर तीन बार दिया तो तीन बार देंगे तो कितना आ जाएगा नौ तीन सत्ताईस, दो छः और दो आठ सत्तासी, पंद्रह में से सात गए आठ, एक अठारह, ठीक है। यानी कि ये बोल रहा है क्या घटाना चाहिए, इसमें से क्या घटाऊं मैं, अट्ठारह अगर शेष फल आ रहा है, इसका मतलब अगर अट्ठारह घटाएंगे तो इस संख्या में पूरा पूरा भाग चला जाएगा, तो आपका जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा अट्ठारह, यानी कि उसमें से अट्ठारह घटाएंगे तो आपका आंसर उसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे वाले पर चलते हैं। देखो ये इस सीरीज का लास्ट पर्सन है इस टाइप का, किससे, ग्यारह से पूरा विभाजित होना चाहिए, कौन सा, ये कौन सा, सत्रह उनचालीस, लेकिन पिछले में घटा रहे थे, इस प्रश्न में कम से कम क्या जोड़ा जाए, जोड़ा जाए उसका मतलब होता है जिसका भाग देते और जो शेष फल आता है उनका अंतर इसमें यहाँ पर करना है। ग्यारह का भाग दिया, ग्यारह एकम ग्यारह बचा छः तिरसठ, ग्यारह पाँच पचपन बचा आपका आठ नवासी और ग्यारह आठ अट्ठासी बचा एक। अगर एक घटाते तो पूरा पूरा भाग जाता, लेकिन मुझे घटाना नहीं जोड़ना है, जोड़ना है तो यहाँ पर इनका अंतर जोड़ दो दस, बस ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस। तो इस तरीके से हमारे जो आज के प्रश्न थे वो आपके इसमें कंप्लीट हो चुके हैं। और थोड़ा सा समझोगे तो लगभग लगभग हमने चार क्लास में लगभग लगभग चालीस के आसपास प्रश्न कर लिए हैं। और इस तरीके से नंबर सिस्टम में हम लगभग लगभग डेढ़ सौ से दो सौ प्रश्नों की प्रैक्टिस करने वाले हैं, ताकि आपका एक एक जो कंसेप्ट है आपका बार बार वैसा सवाल रिपीट हो जाए तो वो आप पूरा एकदम अच्छे तरीके से कर सकते हैं और वो आपका एकदम आसानी से सही हो जाए। बस थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको ज़्यादा करनी है ताकि आपके अंदर क्या है कि एक तो स्पीड आ जाए गुणा भाग करने की, दूसरी आपकी थोड़ी सी समझ आ जाए उसमें कि मुझे पर्सन को हैंडल करना किस तरीके से, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आप सभी को समझ में आ गए होंगे। और आज की जो क्लास थी उसको आप देखेंगे, रिवाइज करेंगे, नोट्स बनाएंगे, पिछली तीन क्लास भी देखेंगे, फिर अगली हम पांचवी जब क्लास लेकर के आएंगे तो इसमें और इसमें आगे वाला नया कंसेप्ट इसमें सीखेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं आगे की क्लास में। तो thanks for watching this video.